एक औरत का रेप हो जाता है और यह जो रेपिस्ट है इसके आसपास ही है इस रेपिस से रिवेंच लेने की ये कहानी है आज की मुवी L ये एक रिवेंच ट्रिलर है इस मुवी में हमारे क्यारेक्टरस बहुत जादा फॉल्टी है अगर आपको कुछ गलत लगे तो मुवी की लास्ट में आपको सब कुछ में समझाने वाला हो ये बहान बना देती है इसका बेटा विनसर्च अब फादर बनने वाला है अपने बेटी की फूल रिस्पॉंसिबिलिटी ये लेने वाला है और इसकी गल्फरेंट के साथ है रहने वाला है विंसर्ण जए ये कुछ भी काम नहीं करता था ये अज़ टोटल लूजर टाइप क्यारेक्टर हमें दिखाया गया है पर जब से इसे पता चला है कि इसे बेटा होने वाला है तो अब रिस्पॉंसिबिलिटी लेने लग गया है माइक ड़नास जैसी जगा पर ये अब काम कर रहा है विंसर मिशेल को कहता है कि अब वो नए घर में मूविन करने वाला है इसके बास इतने सारे पैसे नहीं है तो मिशेल कहती है कि मैं तुम्हें सपोर्ट कर सकती हो ये इसे तीन-चार महने का रेंड देने वाले होती है Winston की girlfriend Michelle को पसंद नहीं है उसे लगता है कि वो उसके साथ सिर्फ पैसो के लिए है इसके बाद इसका सन चला जाता है रात में अपने साथ एक hammer रखती है और उसके साथ इसोती है आप ने इस डे Michelle जॉब पर भी जाती है वीडियो गेम्स डेवलप करने की उसके एक agency होती है Michelle ने अपनी friend के साथ ही established की थी Michelle जब गेम review कर रही होती है तब उसमें जो scenes है यो violent तो है पर इसे वो realistic नहीं लगते यह बहुत ही professionally अपना काम कर रही होती है यहाँ पर इसका एक employee होता है जो उसे कहता है कि तुम गलत कह रही हो यह game खेलने लाइक ही नहीं है हम एक console पर ध्यान देना चाहिए इन सब चीजों में अगर हम लग गए तो game बहुत postpone हो सकता है Michelle उसे कहती है कि तुम मेरे लिए काम करती हो मैं तुमारे लिए नहीं करती हम already schedule से behind है वो जो मैं कह रही हो यह हो जाना चाहिए इसके बाद Michelle डॉक्टर के पास आजाती है सब test और करवा लेती है Michelle जब restaurant में होती है तब वहाँ एक औरत आती है और उसका सब खाना उस पर गिरा देती है यह वो deliberately करती है यह Michelle को कहती है कि तुम monster की daughter हो यह कहकर हो चली जाती है Michelle के जो father है यह jail में है और यह क्यों jail में गए थे यह जैसे movie progress होगी विसे हमें पता चलता जाएगा इसके बाद हमें दिखता है कि Michelle उसकी mother से मिलने आती है इसकी mother का एक young boyfriend होता है Michelle को अपनी mother की boyfriend अच्छे नहीं लगते Michelle की mother को इस सबसे कुछ जादा फरक नहीं पड़ता Michelle अपनी mother को उसके जो monthly expenses वगरा होते है यह सब देने के लिए वहाँ आई होती है Michelle की mother Michelle से यह दिये कि तुम्हें जाकर तुम्हारे father से मिलना चाहिए father जेन में जाने के बाद Michelle कभी भी उनसे नहीं मिली है और वो मिलना भी नहीं चाहती यह जब घर आती है तो इसके neighbor Christmas के लिए घर वेगर ready कर रहे होते है यह उसे party के लिए भी invite करते है घर पर locksmith आयो होता है और door के locks वेगरा हो change कर रहा होता है पीछे का दर्वाजा जाम होता है इसी वज़े से वो rapist अंदर आ सका था अब यह incident याद करने लग जाती है थोड़ी देर में उसकी phone पर message आता है इसमें लिखा होता है कि इसकी ज़्यादा है पर फिर भी यह बहुत ही सही है यह message उसकी rapist का होता है अब Michelle बाहर निकल थी है और paper spray और एक बड़ी सी axe लेकर आती है अगर उसके साथ फिर से यह हुआ तो आपने आपको defend करना जाती है रात में Michelle अपने एकस husband अपनी friend और उसके husband इन सब के साथ dinner करने वाली होती है जब वो पार्क करी होती है तो अपने husband की गाड़ी को ठोक देती है इसके husband ने उसे मारा था इसी वज़े से इन तोनों का divorce हो चुका था जब Michelle की friend वेगेरा वहाँ आ जाते है तब उसके साथ क्या हुआ था यह सब उने बता देती है यह सब उसके लिए concern होते है यह पूछते है कि क्या तुमने पुलिस को बुलाया था यह कहती है कि नहीं मुझे इसके बारे में बात नहीं करनी है ही इस पर ज़्यादा कुछ सोचना नहीं चाहती यह उसे बता देती है Michelle और उसका husband जब अकले होते है तब Michelle का husband पूछता है कि क्या तुम पुलिस को नहीं बुलाना चाहती क्योंकि तुम उनसे कुछ डील नहीं करना चाहती Michelle कहती है कि बच्पन से मैं पुलिस और जनरलिस्ट इनसे ही बात करती है रही हूँ अब इनसे इसे कुछ भी लेना देना नहीं चाही होता इसके father का जो case है बहुत ही high profile case था अगर इसके साथ जो हुआ है इस जनरलिस्ट वगरा सब लोगों को पता चल गया तो फिर से इसकी live disturb हो सकती है Michelle के husband को भी एक video game की idea होती है उस पर वो game बनाना चाहता है Michelle कहती है कि तुमारा जो idea है ये investors के लिए कुछ ideal नहीं है इस पर वो games नहीं मना सकते है इसके बाद next दिन Michelle अपने son के साथ apartment देख रही होती है ये उसे rain के लिए support करने वाली होती है तो ये देखने के लिए वो आई हुई होती है Michelle के बेटे की यानि Vincent की girlfriend जो apartment Michelle उसे लेकर देने वाली होती है ये वो नहीं देखती है वो एक expensive apartment देखती है इस पर इन दोनों का जगड़ा हो जाता है इसके बाद next in में हमें दिखता है कि Michelle जब अपने job पर आती है तो उसकी friend का husband वहाँ आया होता है इन दोनों का अफ़ेर चल रहा होता है रात में Michelle जब अपने office में अकेली होती है तब उसके mobile और message आता है इसमें लिखा होता है कि तुम्हारा shirt मुझे बहुत ही पसना आया है इसका मतलब है जो rapist है ये उसके आसपास ही है office में एक photographer होता है जो हमेशा violent images वे गराल ले देता है ये वही होता है जिससे Michelle के नहीं बनती Michelle अब इस पर शक करने लग जाती है next दिन Michelle अपनी mother से मिलती है उसकी mother से समझा रही होती है कि तुम्हारे father कोई monster नहीं है वो भी इंसान ही है तुम एकी direction से इस situation को नहीं देख सकती वो अब बुड़े हो चुके है law कवे भी उन्हें जेल से बाहर नहीं आने देगा तुम्हें उनसे जाक कर मिलकर आना चाहिए Michelle इस चीज पर बात नहीं करना जाती है Michelle जब घर पर होती है तो वो incident फिर से imagine कर रही होती है imagine कर रही होती है कि उसके हाथ में कुछ था और उसने रेपिस्ट को मार दिया था यह सिर्फ imagine करना भी उससे बहुत अच्छा लगता है Michelle जब डीवी लगा दिये तो उसके फादर ने जो किया था इसके ही न्यूज चल रही होती है हमें पूरे नेबर होड में वाइलन्स हुआ था यह टीवी पर दिखाए जाता है वाब पर मीशेल भी थी मीशेल को नीचे गाड़ी की आवा सुना देती है मीशेल जब देखने के लिए जाती है तो यह वियाइकल उसे suspicious लगता है यह उसे रेपिस्ट का ही लगता है वो अपनी एक्स लेती है और इस गाड़ी के पास जाकर उसका शीशा फोर देती है अंदर जो आदमी होता है इसके आग पर वो प्रिपरस पे लगा देती है इसके बाद इससे पता चलता है कि इसका यह एक सस्बन था इसका एक सस्बन उसे कहता है कि तुम बोल रही थी कि वो तुम्हारा पीछा कर रहा है तुम पुलिस प्रोटेक्शन में नहीं चाहती है तुम्हें तुम्हें हेल्प करनी के लिए आया था वो अलग गाड़ी में आया था इसलिए मिशल उसे पहचान नहीं पाई इसका एक सस्बन उसे कहता है कि उसकी गल्फरेंड की एक कार है मिशल उसकी गल्फरेंड में अब इंटरस्टेड हो जाती है उसे वो मिलना चाहती है पर उसका एक सस्बन इसे एक करने नहीं देगा नेक्स दिन मिशल अपने काम पर जब होती है तो उसकी गेम की एक क्लिप उसे आती है इस clip में उसका face लगा हुआ होता है और उसका monster उसे rape कर रहा है यह इसमें दिखाया जाता है यह clip उसके पूरे office में चली जाती है Michelle की friend उसका हाल पुछने के लिए आती है Michelle कहती है कि यह पहली बार नहीं हुआ है यह rapist मुझे बहुत सारी चीज़े भेज रहा है इसकी friend उसे कहती है तो यह पुलिस के बास जाना चाहिए Michelle कहती है कि पुलिस ने जनरलिस्ट ने मेरी पूरी लाइफ बरबात कर दी थी उसके बाद मैंने अपनी लाइफ फिर से बनाई है जो सब मैंने अप खड़ा किया है मैं इसे लूज कर सकती हूँ मैं इस सब होने नहीं दे सकती यह कहती है कि यह inside job है इसी office में कोई है जो इस सब कर रहा है Michelle का एक जो employee होता है जो उसे बहुत पसंद करता है यह उसके पास जाती है यह technology वेगरा ही समालता है तो Michelle उसे कहती है कि इसे बनाई कैसे गया है यह कहता है कि हमारे office में किसी का काम हो सकता है पर ऐसा कंपल सरी नहीं है हमारे servers भी hack हुए थे यह बाहर के भी किसी काम हो सकता है इसके बाद next day Michelle अपने ex-husband की girlfriend से मिलने के लिए जाती है उसे उसके car के लिए स्वारी कहती है इसके बाद Michelle की घर पर एक Christmas party वो रखने वाली है इसलिए अपने husband के ex-girlfriend को भी बुला लेती है इसे यहाँ call आ जाता है और उसके son को अब बेटा होने वाला है delivery हो जाने के बाद अपने son के बेटे को देखती है तो ब्लैक होता है उसके son का friend भी हाए होता है जो भी ब्लैक होता है यह अपने son से disappointed होकर बाहर आ जाती है वह एक nurse होती है जिससे वो बात ही करने लग जाती है यह कहती ही कि मैं और मेरी friend एक साथ ही pregnant थे मेरी friend का miss carriage हो गया था और मुझे बेटा हो गया मेरी friend बहुत ही कम में थी उसे मेरे बेटे को दूद पिलाना था तो मैंने उसे करने दिया इसका बात मुझे लगता है कि मेरा बेटा मेरी friend के साथ ही close है इसका बेटा है पर फिर भी यह ऐसा कैसा है यह उसे समझ में नहीं आता वो कभी भी अपने बेटे से सही से relationship नहीं बना पाई मिशल रात में जब घर पर आती है तो वहाँ बहुत सारे पुलिस वगरा आये हुए होते है इसका नेवर नहीं इन पुलिस को बुलवाया होता है इसका नेवर जब भार घुम रहा था तो मिशल के घर में कोई घुस रहा है यह उसने देखा था कि बीचे है भागा पर इसे वो पकड़ नहीं पाया इस वज़े से अब यहाँ पुलिस आई हुई है इसका नेवर मिशल को घर तक छोड़ने के लिए आता है मिशल को उसका नेवर अच्छा लगता है उससे ज़रा फलट करने लग जाती है नेक्स दिन मिशल जब अपने ओफिस में आती है उसका शक इसके ओफिस में फोटोग्राफर जो है इस पर ही है यह अपने फ्रेंड से पुछती है क्या यह स्कीन करता है क्योंकि जिस ताइम रेपिस उसके घर पर आया था तो उसने स्की मास्क ही पहना था यह फोटोग्राफर स्कीन करता है मिशल फिर अपने दुसरे एक कोवर करके पास जाती है उससे कहती है क्या तुमें शुटिंग करना आता है इसे पता होता है यह से शुटिंग रेंज पर लेकर जाता है वहाँ जाकर मिशल उससे कहती है क्यों मेरे पास तुमारे लिए एक जॉब है जो कलीप आई थी यह हमारे सरवस से कहां से आई थी यह तुमें ढूंड़ना है इसके लिए बहुत सारे पैसे भी उससे देने वाली होती है मिशल अपने नेबर से अट्रेक्टेड है उसे वाई भी है वो रात में जाती है और वो एक क्रिस्मस पार्टी अरेंज करने वाली है तो इसके लिए उन दोनों को इन्वाइट करकर आती है जब इसकी पार्टी चलती है तो इसका हस्बन, नेबर, उसकी मदर और उसका बेटा यह सब वहाँ आये होए होते है जब इनर टेबल पर होते है तो मिशल अपना पैर अपने नेबर को लगा रहे होती है उसे वो फ्लट कर रहे होती है अब इमें दिखता है कि मिशल की मदर अनॉस्मेंट करने लग जाती है वो कह रहे होती है कि अब वो शादी करने वाली है मिशल इस पर बहुत ही चिर जाती है यहाँ वो ज़रा तमाशा खड़ा करती थी है डिनर खतम हो जाने के बाद अपने नेवर के साथ यह बेटी हुए होती है इसके फादर ने क्या इंसिडन्ट किया था इसके बारे में उसे स्टोरी सुनाती है यह यह थी कि उसके फादर एक रिलिजिस आदमी थे सब बच्चे जब स्कूल में जाते थे उसे पहले उनके माथे पर एक क्रॉस बनाते थे नेवर्स को एबात पसंद ने आई उनका दिमाग खराब हो गया इन्होंने एक मिशे डिली और सब नेवर्स को मार दिया जब वो घर आये तो मिशेल के साथ वो घर जनाने लग गये मिशेल भी छोड़ी थी तो उसने भी उन्हें हेल्प किया था इसके बाद मिशेल की पूरी लाइफ चेंज हो गई थी मिशेल भी एक साइकोपैथ है इसा सब को लगने लग गया था जनरलिस्ट हमेशा उसकी लाइफ पर ध्यान रखते थे बजबन से लेकर आज तक वो इस बात से पुरी तरह से उभर ही नहीं पाई है यह बात ही कर रहे होते है तभी इसकी मदर कोलाप्स हो जाती है मिशेल की मदर को स्ट्रोक आया हो था है और एक कॉमा में चली गई होती है मिशेल को सपोर्ट करने के लिए उसकी फ्रेंड उसके पास ही सोती है नेक्स सुबाँ जब मिशेल उठती है तब उसकी फ्रेंड का हस्बन वहा होता है मिशेल उसे कहती है कि हम जो सब कर रहे हैं यह हमें अब स्टॉप कर देना चाहिए हॉस्पिटल में अपनी मदर से वो मिलने के लिए आती है उसकी मदर उस पर नाराज थी तभी उसे स्ट्रोक आय गया और वो कॉमा में चली गई है यह अपनी मदर से कह रही होती है यह कैसा भी तुमें आक्ट करो कुछ भी करो में तुमें कोई भी बोलने वाली नहीं बस सिर्फ मुझ पर नाराज मतो यह जब मिशल उसकी मदर से बात कर रही होती है तभी उसकी मदर अंस्टेबल होकर वही उसकी डेथ हो जाती है मिशल की मदर उसकी अस्तिया एक पार्क में डालना चाहती थी मिशल इस पार्क में अपने सन अपने एक सस्बन उसके फ्रेंड्स के साथ आ जाती है यहाँ पर विंसन और उसकी गल्फरिंड का अब जगड़ा हो जाता है मिशल विंसन पर चिर जाती है वो कहती है कि हमेशा तुम्हें वो ऐसे ही करती रहेगी ये बेटा भी तुम्हारा नहीं है फिर भी तुम उसके साथ रह रहे हो इसके बेटों को ये सब बाते नहीं सुननी होती है उसका बेटा यहाँ से अब चला जाता है रात में मिशेल का नेवर उसके पास आजाता है वह कहता है कि स्टॉम आने वाला है तो सब खिड़िया हमें बंद कर लिनी चाहिए जब उसे help कर रहा होता है तो दोनों एक दूसरे के पास आजाते है उसके नेवर को realize होता है यह गलत है और वहाँ से चला जाता है मिशेल भी कुछ सोचते हुए में दिखती है इसके बाद मिशेल जब अपने ओफिस में होती है तो अपने को वर्कर का एक PC देखती है जिसको उसने कहा था कि वीडियो कहा से आई है इसका पता करने के लिए यह वही है यह उसे सफाई पोचती है यह कहता है कि इंडेशनल नहीं था मेरे एक फ्रेंड ने यह देख लिया और उसने सेंड कर दिया था मिशेल पोचती है तुमने बना है क्यों था यह कहता है कि रियल लाइफ क्राइम के फोटोस से यह गेम बनाने की आइड़ा पहले थी मिशेल के फादर के केस की वज़े से इस ने वीडियो बनाया था मिशेल फिर उसे उसकी पैन उतानने के लिए कहती है यह यहाँ पहचान जाती है क्यों जिसे दोंड रही है यह वो नहीं है रात में Michele जब घर पर आ थी है, तो उसके घर में कोई छुपा होता है वो सब फिर से हमला कर देता है, इस बार उसका मास निकाल लेती है यह देखती है तो इसका नेवर ही है, घर से निकल जाने के लिए उससे कहती है नेक्स दिन इसका नेवर जब काम पर जा रहा होता है तब इसे वो देखती है और कुछी बोलती नहीं मिशल अपने फादर से नहीं मिलना चाती थी अब उसने अपना माइंड चेंज कर लिया है जिस दिन पर रिविजे शेडूर होती है उस दिन वो वहाँ पोहँच जाती है इस जेल का जेलर उसके बास आता है उससे कहता है तुम्हेरे फादर ने सुसाइड कर ली है मिशल फादर से मिलना जाती थी जब फादर कोई पता चला तो उसे उसे मिशल से नहीं मिलना जा उसके फादर बहुत ही गिल्टी महसूस करते थे क्योंकि क्राइब में मिशल को भी उन्होंने सामिल कर लिया था उसके फादर ने तभी सुसाइड कर ली मिशेल जेल से घर वापस आ रहे होती है तभी इसका accident हो जाता है वो अपने friend को call लगा दी है पर एक call voice mail पर चला जाता है directly उसके neighbor को ही call लगा देती है उसका neighbor उसे help करने के लिए आ जाता है यह injured हो चुकी होती है तभी इसे मलम पट्टी भी हो कर देता है मिशेल इसे पुछती है कि तुमने क्यों किया था उसका neighbor कहता है कि यह necessary था इसके बाद मिशेल अपने mother के boyfriend के पास आती है वो उसके mother के घर में ही अभी रह रहा होता है उसके घर से निकल जाने के लिए कहती है उसकी mother का जो boyfriend था यह भी उसको hate करता है यह खेता है कि मैंने टिवी पर देखा कि क्या हुआ था एडलिस murder के wife के साथ में सोया हूँ वो as a revenge उसकी mother के साथ था इसके बाद हम देखते हैं कि मिशेल उसके friend के husband के साथ होती है यह अपने friend के husband को कहती है कि यह last बार है हम एक साथ रहेंगे इनका जॉफेर है इने end कर देना है जब मिशेल घर पर आती है तो उसका son घर पर आ चुका होता है उसे बुचते है कि तुम यहां क्यूँ आय हो इसने उसका job छोड़ दिया होता है इसकी car burn पड़ गई थी इसे job करने के लिए एक घंडा travel करना पड़ता है यह effort इसके लिए जादा हो जाते है इसलिए job छोड़ देता है इसी वज़ए से इसकी girlfriend से भी इसकी fight हो चुकी थी अपने बेटे को लेकर वो यहां आया हुआ होता है विंसन की girlfriend भी यहां पोच जाती है यह दोनों fight करते है पर मिशल उसे कही थी है कि उसे अपने बच्चे को लेकर जाने दो इसके बाद विंसन और मिशल दोनों सुपर मार्केट में को शॉपिंग कर रहे होते है तब वहां neighbor भी उसे दिखता है neighbor इनसे कहता है कि मेरी wife बाहर गई है तुम अगर चाहो तुमझे डिनर के लिए जॉइन कर सकते हो विंसन डिनर करने के बाद वो ही सो जाता है मिशल अपने neighbor से बात करने लग जाती है मिशल कहती है कि तुम्हारे floors बहुत ही warm है neighbor कहता है कि basement में मैंने hitting system लगाया है तोनों जब नीचे आ जाते है तो मिशल अपने आपको अपने neighbor को सोब देती है neighbor कहता है कि ऐसे में तुमसे intimate नहीं हो पाऊंगा ये फिर उसे मारने लग जाती है और इसके बाद ये दों intimate हो जाते है इसका neighbor एक psychopath है और इसकी अज़ीव से fantasies है नेक्स दिन मिशल जॉब पर होती है तो उसकी friend उसे कहती है कि मेरे husband का कहीं चक्कर चल रहा है मिशल की friend को पता नहीं होता कि मिशल की साथ उसका husband शोर आए अब हमें दिखता है कि मिशल का game complete हो चुका है इसके लिए वो party कर रहे होते है इस party में हमने friend को कह देती है कि वो मैं ही थी जिसके साथ तुमारे husband का अफेश चल रहा था मिशल का husband भी इस party में आया होता है मिशल के husband को भी game industry में घुसना होता है तो अपने coworker के साथ मिशल उसे introduce करा देती है इसके बाद अपने neighbor को कहती है मुझे तुम घर छोड़ दो अपने बेटे को कुछ कह कर जाती है यह दोनों जब कार में होते है तो मिशल अपने neighbor से कहती है कि मैं तुम्हें ऐसे जाना नहीं दे सकती है तुमने मेरे साथ जो किया है यह किसी और के साथ भी किया होगा और future में भी तुम यह कर सकते हो तुम्हारी wife भी है यह बहुत ही dangerous है यह neighbor फिर चेट जाता है मिशल जब घर पर आती है तो उसके पीछे आ जाता है इसने mask पहना होता है और मिशल को फिर से जबर्दस्ति करने लग जाता है यहाँ पर Vincent already होता है Vincent एक बड़ी सी चीज लेता है और neighbor के सर में डाल देता है यह neighbor यही मर जाता है पुलिस officer से आते है कुछ normal से question पुछते है और मिशल पर कोई शक भी नहीं करने वाला मिशल की neighbor की wife अब घर छोड़ कर वहाँ से जा रही होती है यह उसे sorry कहती है यह कहती है कि मेरा husband सबको अच्छा लगता था पर उसमें भी कुछ बुराईया थी इसकी neighbor जा रही होती है तो उसे यह भी लगता है कि मिशल भी अब यहाँ से चली जाएगी तो मिशल कहती है कि मैं कहीं नहीं जाने वाली थोड़ी दिर में मिशल का बेटा भी वहाता है अपने बेटे को उसने अच्छी सी कार एक पाइक करकर दी है मिशल जब अपने मदर के cemetery में आती है तो उसकी friend भी वहा होती है इसकी friend उसे कहती है कि मेरे husband को मैंने निकाल दिया है ये अब घर में अकेले नहीं रहना जाती तो मिशल के साथ कुछ दिन आकर रहना चाती है इसकी friend उस पर अब नाराज नहीं है इनकी friendship जैसी थी विसे फिर से continue हो जाती है अब मैं आपको मिशल के बारे में बताता हूँ है मुवे में जब लगता है कि मिशल अब ये करेगी वो करेगी इस तरह से वो react कर सकती है पर कभी भी वो उसी तरीके से react नहीं करती ये हमेशा काल्म होती है अपना जो work है अपना जो routine है ये कभी भी वो disturb नहीं होने देना चाती साथ जो incident हुआ है इससे वो affected होती है पर इस चीज से उसे वो define नहीं करने देती इसके father के साथ मिलकर इसने अपना घर जलाया था तब ये छोटी थी तिप उसे समझ में नहीं आ रहा था वहावार वो खुद victim बन चुकी थी इसके बाद उसके life change हो गई थी उसे हमेशा surveillance में ही जीना पड़ा था इस बार वो फिर से वैसा होने नहीं दे सकती वो इस बार victim है पर वो ऐसा जताना नहीं चाहती उसका शक उसके neighbor बजाता है तो deliberately उससे वो flood करने लग जाती है जब वो party में थी तो अपने son को पहले ही घर जाने के लिए उसने बोल दिया था उसका plan था कि अपने neighbor को भड़काएगी और जब वो घर आएगा तो उसका son उसे मार सकता है Michelle का son Vincent कभी भी कोई भी responsibility नहीं लेता था उसके पास थोड़ा सा वे confidence नहीं था उसने अपने son की responsibility ली थी क्योंकि life में कुछ अच्छा सा नहीं कर पाया है उसे लगता है कि मैं अच्छा एक father बन सकता हूँ उसके son का confidence boost करने के लिए भी उसने अपने son को इसमें involved किया था Michelle कोई भी impulse decision लेकर अपने life को बरबात करने वाली नहीं थी वो gun ले सकती थी और अपने neighbor को मार दे सकती थी पर इसके बाद इसको ही भुगतना पड़ता यह already इस experience से जा चुकी है अब यह smartly काम लेती है यह अपने neighbor से बदला भी ले लेती है और अपने son को जो confidence चाहिए था वो भी वो दे देती है इसका husband writer था इसके books नहीं चल रही थी gaming industry में भी इसने उसे entry दे दी इसके friend का husband cheating करने वालों में सही था उसके friend के साथ यह नहीं होना चाहिए इसलिए अपने friend को उसने बदा दिया उसके साथ सब कुछ गलत हो जाने के बाद भी उसे जो जैसे चाहिए था उसने पा लिया है यह बहुत ही controversial movie थी जो इस movie के बारे में कुछ अपने personal opinion नहीं देना चाहता अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज इस वीडियो को like कर दीजेगा मैं बहुत सारी इसी movies लेकर आद रहता हो तो प्लीज चैनल को subscribe कर दीजे और bell notification icon दबाना भी मत भूलिए हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं movie साथ तब तेकिल thank you और आप अपने आपका ख्याल रखिये